ICS होमवर्क ऐप पर घर बैठे तैयारी कर सकते हो। कोरोना से डरना नहीं, बचना है। बेरोजगारी से बचना नहीं, लड़ना है। अगर बेरोजगारी आपको तंग कर रही है तो अभी nine eight one two zero zero nine six nine six पर कॉल करके जानकारी लीजिए आप कैसे सरकारी नौकरी पा सकते हैं। बेरोजगारी भारत की कितनी बड़ी समस्या है और बेरोजगारी आपके लिए कितनी बड़ी समस्या है? क्या सच में बेरोजगारी का कोई इलाज नहीं है? एक बात बताऊं, बेशरम और कामचोर लोगों की समस्या है बेरोजगारी। जहां हो वहीं से शुरू करो, पढ़ो, सही दिशा में पढ़ो। ICS 11 साल से सरकारी नौकरी की गारंटी दे रहा है। कोरोना ने भले ही देश की रफ्तार रोक दी हो, पर सरकारी नौकरी की तैयारी की नहीं। ICS होमवर्क ऐप पर घर बैठे तैयारी कर सकते हो।
हेलो, गुड इवनिंग, नमस्कार। मैं Babita Tyagi, ICS coaching centre के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। और जैसा कि सभी लोग जानते हैं, सोशलाइजेशन इन यूरोप, कि यूरोप में कैसे समाजवाद आया और Russian Revolution कैसे स्टार्ट हुआ, कैसे दुनिया उससे प्रभावित हुई, ये टॉपिक हम पढ़ रहे थे। और इसी सीरीज में हम लोगों ने कल बातचीत की थी कि किस तरह रशिया में कुछ ऐसी परिस्थितियां पैदा हो गई कि रूसी क्रांति करनी पड़ी। और रूसी क्रांति क्यों करनी पड़ी, कहानी को पहले कल जो पढ़ा था और जो उससे पहले पढ़ा था उसको यहाँ तक लेके आते हैं, फिर आज की कहानी को आगे बढ़ाते हैं। हमने देखा था फ्रेंच रिवॉल्यूशन ने तीन शब्द दिए थे दुनिया को, क्या-क्या? समानता, स्वतंत्रता, बंधुत्व का नारा। धीरे-धीरे लोगों में अलग-अलग सी विचारधाराएं पनपने लग गई। आ, तीन अलग-अलग विचारधाराओं के बारे में हमने पढ़ा था। कुछ लोग थे रेडिकल्स, कुछ लोग थे लिबरल्स और कुछ लोग थे जो पुरानी चीज़ों को ऐसे ही चलाना चाहते थे, कंजर्वेटिव्स। फिर इन्हीं को हमने पढ़ा था आगे जाके अलग-अलग तरह के लोगों ने कुछ विचार दिए, जिनमें से कुछ लोगों ने कहा कि कम्युनिज्म की तरफ चलना चाहिए, Socialism की तरफ चलना चाहिए, कुछ लोगों ने कहा नहीं डेमोक्रेसी अच्छी होती है। अलग-अलग विचारधाराएं और लोग उनसे धीरे-धीरे करके जुड़ने भी लग गए।
फिर हमने देखा था कि किस तरह चीज़ें बदली, समाज बदले, और रशिया को अगर हम टारगेट करके पढ़ रहे हैं तो हमने ये भी जाना था कि रशिया में 85 परसेंट लोग जो थे वो खेती में इन्वॉल्व थे, बजाय कि बाकी यूरोपियन कंट्रीज़ में जब हम फ्रांस की, जर्मनी की बात करते हैं तो वहाँ 40 से 50 परसेंट तक की आबादी खेती में इन्वॉल्व थी, लेकिन रशिया में एक बहुत बड़ी आबादी का बड़ा हिस्सा 85 परसेंट तो आप खुद सोचिए कि लगभग कृषि प्रधान देश था। धीरे धीरे यहाँ परिवर्तन आए और एटीन नाइन्टीज़ के आसपास यहाँ पर रेलवे को एक्सपैंड किया जाने लगा। जैसे ही रेलवे एक्सपैंड, भाई एरिया तो इनके पास था ही, खेती में भी ये अच्छे थे। जब एरिया ये रेलवे का एरिया एक्सपैंड हुआ तो विदेशी जो लोग थे जिनके पास पैसा था, जो पूंजीपति थे, उन लोगों को लगा कि क्यों ना हम यहाँ इन्वेस्ट कर दें, भाई एरिया बड़ा है इनके पास, इनके पास कच्चा माल भी मिल जाएगा, और अगर रेलवे के ट्रैक्स बिछे होंगे, कनेक्टिविटी होगी मार्केट में, तो आबादी भी ठीक ठाक सी है। तो उन लोगों ने यहाँ पैसा लगाना स्टार्ट कर दिया। जब कहीं पे इंडस्ट्रियलिस्ट आएंगे तो आप ये मान के चलिए कि वहाँ पे प्रोडक्शन बढ़ेगा, प्रोडक्शन बढ़ेगा तो लेबर को नौकरी मिलेगी, तो लेबर जो क्लास है, जो लोग पहले खेती में थे, लैंडलेस लेबर्स थे, वो भाग आए वहाँ से और वो आके और मजदूरी करने लग गए। लेकिन फिर हमने देखा था कि मजदूरों की हालत बहुत ही दयनीय थी, कैसे उन लोगों को पंद्रह पंद्रह सोलह सोलह घंटे काम करना पड़ता, कैसे दड़बे की तरह छोटे छोटे से कमरों में रहते थे या फिर डोरमेट्रीज में रहा करते थे, जहाँ खुले बड़े बड़े हॉल्स में एक साथ एक शिफ्ट में सो रहे हैं, फिर काम पे चले गए, फिर आके सो गए, फिर काम पे। ऐसी लाइफ बेजान और नीरस हो गई थी कि ना उनके परिवार उनके पास थे, ना उनके बीवी बच्चे, ना माँ बाप। तो लोगों को लगने लगा था कि धीरे धीरे ये एक्सप्लॉयटेशन बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। कुछ लोगों ने इसके खिलाफ आवाज़ उठानी शुरू की और उसी सीरीज़ में फिर हमने देखा था कि अलग अलग तरह के संगठन बनने लग गए थे, जिनमें 1898 में मजदूरों के लिए बनी थी वर्कर्स पार्टी। कल हमने इसके बारे में बातचीत की थी, जिसने Russian social democratic workers party अपना नाम रखा। फिर जहां मजदूरों के लिए काम हो रहा था, वहीं खेतों में काम करने वाले किसानों के लिए भी सोशल सोशलिस्ट रिवॉल्यूशनरी पार्टी बनी थी। लेनिन जो बहुत बड़े लीडर हुए, इनका मानना था कि लेनिन से पहले बल्कि कार्ल मार्क्स का मानना था कि जो ये किसान है ना, ये क्रांति बहुत जल्दी नहीं कर पाएंगे, जबकि बहुत सारे सोशलिस्ट का मानना था कि किसान ही बड़ी क्रांति करेंगे। उसके अलग अलग लॉजिक थे जो कल हमने बातचीत कर ली थी। फिर हमने देखा था कि किस तरह एक ब्लडी संडे 1905 को एक फादर थे, एक प्रीस्ट थे गेपॉन करके, उनके अंडर एक बड़ा सा मास प्रोसेशन निकाल के जा, ले जा रहे थे वो, और द विंटर पैलेस जहाँ निकोलस सेकेंड रहा करता था, आ, सार और उसकी वाइफ अलेक्जेंड्रा, इनके महल के बाहर ये बड़ी सी भीड़ इकट्ठी थी जो बहुत शांतिपूर्वक तरीके से स्लोगन्स बोल रहे थे, अपनी डिमांड रख रहे थे। तो उन्होंने कहा कि भाई इनको भगाओ यहाँ से, और अंधाधुंध फायरिंग की गई जिसमें 100 लोग मारे गए, 300 से ज़्यादा लोग जो हैं घायल हो गए। और इस कारण से फिर एक गुस्सा लोगों में भड़क पड़ा। धीरे धीरे करके वहाँ हमने देखा था कुछ चीज़ें चेंज हुई थी 1905 से, जिसमें कि राजा ने फिर मान लिया था कि ठीक है भाई, जब सब तरफ क्रांति की उनको लगा कि मशाल जलने लग गई है, तो उन्होंने कहा ठीक है हम ड्यूमा बना लेंगे। ड्यूमा एक तरह की संसद मान लीजिए, उनकी संसद का नाम।
फिर हमने देखा था राजा ने चालाकी की, 75 दिन, दिन के अंदर पहली ड्यूमा हटा दी, फिर तीन महीने में दूसरी हटा दी और तीसरी में ऐसा परिवर्तन किया कि जितने लोग ड्यूमा में इलेक्ट होके आए वो कहीं ना कहीं कंजर्वेटिव्स के साथ चलने वाले थे, यानी राजा ने अपने फेवर करने वाली ड्यूमा बना ली। इतनी कहानी हमने पढ़ ली थी। फिर हमने देखा था 1905 में इस सार निकोलस सेकेंड ने कह दिया कि बस भाई अब तो ड्यूमा बन गई, अब ये सारी फालतू की जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं, ये तुम्हारी इतनी सारी, तुम ये क्या-क्या बना बना के बैठे हो, अपनी सभाएँ असेंबली, ये सब भंग करो। और 1905 से 1914 तक का, यानी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर तक का सफर एक ऐसा सफर था जिसमें अगर कोई काम कर भी रहे थे संगठन तो वो दबे हुए थे, वो खुल के ऐसे बिल्कुल देश में समाज में काम नहीं कर सकते थे क्योंकि सबको इलीगल बता दिया गया था। 1914 तक ऐसा बिल्कुल नहीं है कि संगठन नहीं थे, संगठन धीरे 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 दबे कुचले लोगों को, शोषित लोगों को जगाने का काम अंदर ही अंदर कर रहे थे। 1914 में एक बहुत बड़ा चेंज क्या आया, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर। अब रशिया एक्टिव होगा दोबारा। पाँच में ब्लडी संडे क्रांति, लेकिन उसके बाद ज्यादा कुछ नहीं बदला था। अभी राजा ऐसे का ऐसा बैठा था और बस कहने की दिखावटी ड्यूमा काम कर रही थी। तो अभी जैसा लोग चाहते थे ना वैसा समाज बना नहीं था, तो कहीं ना कहीं क्रांति की फिर से जरूरत लोगों को महसूस हुई और दोबारा से ये मशाल जली। तो 1914 में जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ, आप सब जानते हैं फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में दो टीम, दो खेमे बट गए थे। एक पहला जिसमें कि हम गोवा के नाम से पढ़ लेते हैं, जर्मनी, ऑटोमन एम्पायर और ऑस्ट्रिया हंगरी। जर्मनी में भी बड़ा राजा और ये ऑटोमन एम्पायर में भी बड़ा राजा, एम्परर, भाई एम्पायर थे ना, पूरे राजशाही तंत्र थे यहाँ। और ए मतलब ऑस्ट्रिया हंगरी। दूसरे बड़े ग्रुप में थे एलाइड पावर्स या एलाइज, जिनको आप कहते हैं मित्र राष्ट्र, इनको आप कहते हैं सेंट्रल, क्योंकि ये यूरोप के बीच वाले देश थे मेन। इसमें कौन कौन थे? अगर बड़े देशों में बात करूं इंपॉर्टेंट में, तो ब्रिटेन इसमें था, फ्रांस इसमें था, रशिया इसमें था, ये मेजर कंट्रीज हैं। 1917 में अमेरिका भी इसमें आ गया, स्टार्टिंग में नहीं था, लेटर स्टेज में 17 में आएगा। 17 में रशिया एग्जिट करेगा और अमेरिका की एंट्री होगी। तो ये ध्यान रखना है, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में रशिया जाएगा 1917 में और अमेरिका आएगा 1917 में, दोनों इसी ग्रुप में है, सेकंड वाले में, जिनको आप एलाइज या एलाइड पावर कहते हैं, मित्र राष्ट्र। और ये हैं आपकी केंद्रीय शक्तियां, सेंट्रल पावर्स, गोवा के नाम से, ठीक है। अब इसमें वर्ल्ड वॉर छिड़ा। जब वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हुआ तो हमने बहुत बार बात की इस बारे में कि सबका इंटरेस्ट था। वर्ल्ड वॉर ऐसा नहीं कि लोग बिना मन से लड़ रहे थे, स्टार्टिंग में सबने वर्ल्ड वॉर में भाग के इसलिए हिस्सा लिया क्योंकि सबको लग रहा था कि एक दो महीने की बात है, ये वॉर वूर के नाम पे लड़ झगड़ के दूसरों के हिस्से हथिया लेंगे और अपनी अमीरी का साधन बना लेंगे। लेकिन उस टाइम पे कोई नहीं जानता, क्योंकि इससे पहले वर्ल्ड वॉर हुए ही नहीं। आज हमें पता है वर्ल्ड वॉर होते हैं तो बहुत भयानक होते हैं, इसलिए वर्ल्ड वॉर की अब सोचते भी नहीं। लेकिन उससे पहले कभी वर्ल्ड वॉर हुआ नहीं था, तो राजा महाराजा, आम जनता, मजदूर, किसान, हर किसी को लग रहा था कि शायद वर्ल्ड वॉर से हम बहुत कुछ कमा सकते हैं, जो गलत फहमी थी, और ये गलत फहमी बहुत जल्द ही ठीक हो जाएगी। रशिया 1914 में फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में आ गया।
और यहाँ का राजा सार निकोलस सेकेंड। तो जनता ने कहा ठीक है भाई, राजा ठीक कर रहा है। 1905 के बाद लोग उतने एक्टिव नहीं थे, एक्टिव थे लेकिन दबे हुए एक्टिव थे। उन्हें लगा राजा का साथ देना चाहिए, तो सारी जनता राजा के फेवर में थी। 1914 के फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में स्टार्टिंग में जो जनता थी ना यहाँ की, उन्होंने अपने राजा का साथ दिया और जनता का साथ मिले तो राजा फिर सोचता कि मैं कुछ भी कर सकता हूँ। 1914 में बोल्शेविक पार्टी जो थी ना, जिसका हेड था लेनिन, उसने कहा था कि गलत है, लेकिन उसकी सुनता कौन था, तो राजा की चलती थी। वैसे ही मैंने बताया ड्यूमा में भी उसी के सारे आदमी थे, तो राजा के साथ जनता भी खड़ी हो गई और सब खुश थे। लेकिन जब धीरे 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 नुकसान दिखने लगा तो फिर जनता पीछे हटने लग गई। नुकसान कैसे दिखने लगा देखो, जो ये वर्ल्ड वॉर फर्स्ट छिड़ा हुआ था ना, ये अगर मैं रशिया को मेन मान के पढ़ाऊं तो आप ये मान लीजिए, मान लीजिए रशिया है बड़ा सा। अब रशिया को जो लड़ना पड़ रहा है, इससे लगता ही तो है, जर्मनी, ऑस्ट्रिया, हंगरी सब इससे लगते हैं, इसकी सीमा से लगते हैं। तो ये मान लीजिए अब इसको यहाँ लड़ना पड़ रहा है इस तरफ, यहाँ जर्मनी, ऑस्ट्रिया, हंगरी, हंगरी की सेना। स्टार्टिंग में आपको पता है फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में और सेकंड वर्ल्ड वॉर में जर्मनी हावी रहा था एलाइड पावर्स पर। एकदम से जर्मनी नहीं हारा, फर्स्ट में भी जर्मनी हारा, सेकंड में भी जर्मनी हारा, तभी तो सुसाइड किया था फिर नाजीवादी हिटलर ने, जो उस विचारधारा का सबसे पहला प्रवर्तक था। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में भी जर्मनी स्टार्टिंग में एकदम से लीड ले गया था, बाद में जाके गड़बड़ में आया, और ऐसे ही सेकंड वर्ल्ड वॉर में भी। तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में 1914 से 16 के बीच में जो लड़ाइयाँ हो रही थी ना, एक जर्मनी और रशिया की इस तरफ की लड़ाई, और एक आप ये मान लो इस तरफ आपका ये जर्मनी, ऑस्ट्रिया, हंगरी, यहाँ फ्रांस है, ये यूके है, इस तरफ भी लड़ाई चल रही है, इस फ्रंट पे भी। अब ये, ये और ये दोस्त हैं, तो लड़ाई कुछ इस तरह से हो रही है, इधर भी लड़ाई हो रही है, इधर भी लड़ाई। इस तरफ की जो लड़ाइयाँ हैं ना फ्रांस की तरफ, ये ट्रेंचेस में लड़ी जाती थी। मैंने आपको ट्रेंच बताया था कैसे खाई खोद लेते थे, फिर उसमें घुटनों के बल ये बैठ के और चलते थे, और सिर्फ ऊपर से इनकी कैप, इनकी हैट दिखाई देती थी, और ये छिपके दूसरे सामने शत्रु पे अटैक किया करते थे। तो इसमें ना कैजुअलिटीज कम होती हैं, मरते हैं आदमी इसमें भी लेकिन उतने नहीं मरते। जबकि अगर इस तरफ देखें तो ट्रेंच लाइफ नहीं थी यहाँ, इस तरफ सीधे सेनाएं आगे बढ़ती थी, यानी खुला पड़ा था एरिया। तो जहां मैदान में सेना आगे बढ़ती है ना, हमेशा कैजुअलिटीज ज्यादा होती हैं, क्योंकि आप खुद सोचो जब छिपके वार कर रहे हैं तो जब सामने वाला आएगा तो अटैक करेंगे और एकदम से फिर नीचे बैठ जाएंगे। लेकिन अगर आप खुले मैदान में हैं तो कहीं से भी गोली आके आपके सीने पे लग सकती है और नुकसान ज्यादा होगा। तो यहाँ इस तरफ जो था ना, चाहे वो रशिया के सैनिक थे या वो जर्मनी के, ऑस्ट्रिया हंगरी के, ये बड़े नुकसान को देखेंगे। और स्टार्टिंग में 1914 से 16 में जर्मनी लीड में था, स्टार्टिंग में 14-15 में तो बिल्कुल ही आगे था। तो जर्मनी की सेना जब इधर यहाँ पे आगे आ रही थी तो इसकी भी सेना इधर गई लड़ने के लिए। इन दोनों की सेनाओं में जब आपस में यहाँ जर्मनी ऑस्ट्रिया हंगरी की सेना और यहाँ इसकी सेना, तो स्टार्टिंग में जर्मनी हावी रहा, इसकी सेना का बहुत बड़ा नुकसान हुआ, बहुत सारे सैनिक मारे गए। अब ये सैनिक कौन होते हैं? सैनिक लोगों के, जनता के घरों के बेटे ही तो होते हैं सैनिक। सैनिक कोई आसमान से थोड़ी उतरते हैं। तो सोचो जो जनता पहले राजा का फेवर कर रही थी कि राजा बिल्कुल ठीक कर रहा है, जैसे जैसे कैजुअलिटीज बढ़ती गई तो जनता ने राजा के प्रति एक मन में थोड़ा ना नेगेटिव किया, यार ये राजा बड़ा बेवकूफ़ है, क्या डिसीजन सही नहीं ले रहा है, इतने बड़े एरिया का मालिक है फिर भी नहीं जीत रहे हैं, छोटा सा ये जर्मनी जीत गया। तो यहाँ क्या हुआ, यहाँ कैजुअलिटीज बढ़ती गई। कहते हैं इन दो सालों में 1917 आते आते जनवरी फरवरी में यहाँ पर 70 लाख लोग मारे जा चुके थे। 70 लाख कैजुअलिटीज देख ली थी रशिया ने। 70 लाख जवान लड़के किसी के अगर मर जाएं किसी सेना के, तो आप सोचो कितने परिवारों पे प्रभाव पड़ा होगा। तो लोगों के मन में ना एक नेगेटिविटी भर गई थी अपने राजा के प्रति। एक बड़ा कारण था ये। एक दूसरा कारण, जब यहाँ से फौज हारने लगी ना तो फौज वापस आने लग गई कि भाई यहाँ तो हम लोग इस फ्रंट पे हार रहे हैं और मरने से बेहतर है चलो इतना बड़ा देश है आगे की तरफ चले जाते हैं। अब जर्मनी वाले यहाँ के बाद फिर कहीं और लड़ने चले जाएंगे। तो रशियन सेना वापस जब रिट्रीट करने लगी, वापस लौटने लगी वहां से, तो वापसी आते आते इनको लगा कि यार हमारे यहाँ की जो फसलें हैं, जो बिल्डिंग है, ये दुश्मन सेना वाले आएंगे, जर्मनी ऑस्ट्रिया हंगरी वाले, और आराम से हमारी फसलों को बैठ के खाएंगे और हमारी बिल्डिंग्स में मौज मारेंगे। तो क्यों ना हम चलते चलते वापसी में अपनी सारी क्रॉप्स को ख़त्म कर दें, इन बिल्डिंग्स को सबको ख़त्म करते चले जाएं। तो सोचो अपने पैसे से बनाई गई बिल्डिंग्स इन्होंने अपने ही बॉम्ब से ध्वस्त कर दी, ख़त्म कर दी, तोड़ दी, सिर्फ इसलिए कि दुश्मन को जब वो आए तो रहने खाने की जगह ना मिले और वो कितने दिन अंदर आएगा, फाइनली उसका सारा राशन पानी खत्म हो जाएगा और वो भागेगा वापस। तो इन्होंने उस चीज़ को उस हिसाब से देखते हुए कि दुश्मन को कुछ नहीं मिलना चाहिए, खाली एरिया में क्या करेगा दुश्मन आके, और इन्होंने अपना खुद का बड़ा नुकसान किया। और कहते हैं इस नुकसान में इनकी खुद की रशियन जनसंख्या 30 लाख लोग जो थे ना वो शरणार्थी बन गए, यानी उनको अपने घर छोड़ के अपने बिल्कुल तैयार पकी हुई फसल को आग लगा के भागना पड़ा, क्योंकि सेना ने आदेश दे दिया था कि भाई ऐसा करना है ताकि आने वालों को ना खाने को मिले ना रहने को मिले। तो सोचो उनके नुकसान के चलते अपना घर फूकना पड़ा रशिया की सेना के आदेश पर लोगों को। तो कहीं ना कहीं गुस्सा तो लोगों के मन में आएगा। तो ये गुस्सा फूटा लोगों के मन में। देखो आप 1 करोड़ लोग हो गए ना, 70 लाख तो कैजुअलिटी थी, 30 लाख वैसे सफरर बन गए, वापसी में उसकी सेना जो है उनके घर तुड़वा दिए, बिल्डिंग तुड़वा दी और क्रॉप्स को जलवा दिया। तो इतने सारे लोग जब नेगेटिव फील करेंगे राजा के प्रति तो राजा की गद्दी हिलेगी। ये 1916 खत्म होकर 17 आ गया। अब इस दौर में लोगों ने पता है क्या किया, दो बड़े काम जिससे दिखता है कि जनता के मन में जर्मनी के प्रति भी एक नेगेटिव भावना थी, क्योंकि जर्मनी नुकसान कर रहा था, इनके जो ये जवान मारे जा रहे थे इसका बड़ा कारण जर्मन सेना भी तो थी। ठीक है, उनका राजा तो है ही है, लेकिन अब देखना वो क्या करेंगे। सबसे पहला काम उन्होंने किया, इनकी एक इंपॉर्टेंट शहर मैंने आपको बताया था, दो पॉकेट्स बताई थी, एक मॉस्को और एक सेंट पीटर्सबर्ग, अगर आपको याद हो। इन दो पॉकेट्स में इनकी इंडस्ट्रीज थी जहां फैक्ट्रीज लगी हुई थी काफी सारी। तो इन्होंने सेंट पीटर्सबर्ग जो शहर था ना इनका, सेंट, सेंट होते हैं संत, पीटर्सबर्ग, पीटर्सबर्ग ये इनका शहर था। ये एक्चुअली जर्मन नाम है। जैसे हमारे ना भाई राम, सीता, लक्ष्मण, ये किसी बच्चे के नाम हम रख दें तो ये हिंदू नाम कहलाते हैं। ऐसे ही सेंट पीटर्सबर्ग रशियन नहीं था, ये जर्मन नाम था। तो उन्होंने कहा हमारे शहर का नाम बदलो, और शहर का नाम बदल के इसको काट दिया और कहा अब के बाद हमारे शहर का नाम पेट्रोग्रैड होगा। पेट्रोग्रैड या पेट्रोग्राद लिख देते हैं हिंदी में। तो इनकी इससे ये दिखता है कि जर्मनी का विरोध इनके मन में, एंटी जर्मन फीलिंग्स आ गई इनके मन में कि जो हमारे शहर का नाम भी है ना, अब तुम देखते नहीं कई सरकारें आती हैं फिर सरकारें भी शहरों के नाम बदलवा देती हैं। तो जैसे इन्होंने भी यही किया, इन्होंने अपने शहर का नाम बदला कि ये जर्मन मूल का नाम है, पहले इसको हटाओ। दूसरी चीज़, इनका जो राजा था ना, जार निकोलस सेकेंड, उसकी पत्नी थी, पत्नी सरीना लिखते हैं, जैसे वो सार लिखा जाता है ऐसे सरीना, इसका नाम था अलेक्जेंड्रा। अलेक्जेंड्रा ये जो थी ना, इसका मूल जर्मन का था, यानी ये जर्मन, इसका जो परिवार था वो जर्मनी को बिलोंग करता था। तो लोगों के मन में इसके प्रति भी एक चिढ़ आ गई कि ये भी तो जर्मनी की है, इसको हमसे क्या लगाव होगा। जैसे आपके देश में नहीं है कि वे फलां आदमी पार्टी विशेष का आदमी जो है वो दूसरी कंट्री से है, तो ऐसे यहाँ के लोगों के मन में आ गया कि ये जर्मनी से है और इसका हमारे देश से कोई लगाव जुड़ाव हो ही नहीं सकता। एक बात। दूसरी बात, ये एक बड़ा एडवाइज़र था इसका, जिससे ये एडवाइज़र था इसका, जिससे ये बहुत ज़्यादा सलाह मशवरे करती थी और ये थोड़ा ना मैजिकल पावर्स और जादू टोने में भी विश्वास रखने वाली आ, महिला थी। तो उस आदमी का नाम था रासपुतिन, रासपुतिन। अब इससे भी लोग चिढ़ते थे और कहते हैं कि इसके टाइम में इसने, ये मॉन्क था, एक तरह का संत साधु टाइप जो बन के घूमते हैं उस टाइप का ये आदमी था। तो इसके प्रति भी लोगों के मन में एक नेगेटिव भावना थी कि ये रसपुतिन जो है ये जर्मनी का है और ये जो महारानी बन के बैठी है हमारी ये भी जर्मनी की है, इनको हमसे कोई लगाव नहीं, जुड़ाव नहीं है, हमारे देश की भावनाओं के साथ हमेशा मजाक करते रहेंगे, इनको हमारे देश के प्रति कभी प्रेम पैदा ही नहीं होगा, ऐसा लोगों को लगने लग गया। तो ये एंटी जर्मन फीलिंग्स के दो एग्जाम्पल मैं दे रही हूँ और कैसे इनके देश का नुकसान हुआ आपने वो देख लिया। 1916 आते आते ये सब चारों तरफ दिखने लगा नुकसान नुकसान नुकसान, भाई लोग मर रहे हैं, फसल बर्बाद हो गई, घर बिल्डिंग्स तोड़ दी गई, कितने सारे, और राजा के प्रति लोगों के मन में एक नेगेटिव फीलिंग भर गई। एक और बड़ा नुकसान फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में, ये तो थी राजा और सेना की बातें, एक आम आदमी के घर पे क्या नुकसान दिखाई दिया? पहला, जो इनके देश में एबल बॉडीड मैन थे ना, यानी जिनका जो शरीर से बढ़िया तगड़े थे, उनको उस टाइम में जबरदस्ती में सेना में भर्ती कर लिया गया होगा। भाई फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में हम इंडियंस को भी तो जबरदस्ती सेना में भर्ती किया गया था, ये बात हम सबको पता है। तो ऐसे ही रशिया भी जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में लड़ने गया तो वहां के राजा ने कुछ इच्छा से कुछ बिना इच्छा से जो ताकतवर तगड़े हट्टे कट्टे लड़के थे इन सबको सेना में भर्ती कर दिया। आप देखो इनमें से मारे गए हैं वो सत्तर लाख लड़के, तो कितना बड़ा नुकसान था। तो एबल बॉडीड मैन जो थे वो सब आ, सेना में चले गए। इसका मतलब अब जो इनके खेतों में काम करने वाले लोग हैं, जो किसान के रूप में पहले ताकतवर आदमी काम कर रहे थे या जो इनकी वर्कशॉप्स में काम करते थे, वो अब घट गए। तो इनकी जो आ, ताकत थी ना, जो भाई शारीरिक ऊर्जा जिसका कि यूज़ करते थे खेती में, खेती में तो मेन वही काम होता है, उसमें कहीं ना कहीं कमी आ गई थी। एक बड़ा नुकसान है ये पूरे समाज का। एकदम से नए आदमी थोड़ी बनते हैं। अब जो बच्चे छोटे हैं वो तो बीस साल बाद जवान होंगे, तो इनके जो ताकतवर हट्टे कट्टे आदमी थे वो सेना में जाके और मारे गए। तो इससे क्या नुकसान हुआ कि खेती पे असर पड़ा, वर्कशॉप्स पे असर पड़ा। बहुत सारी वर्कशॉप्स जो थी ना वो शट डाउन यानी ख़त्म बंद कर दी गई। क्यों? क्योंकि इनको कच्चा माल मिलना बंद हो गया। हमने पढ़ा था रशिया में खेती करते थे, रशिया में इंडस्ट्रियलिस्ट आए थे, बाहर से पैसा लगाया था, और रशिया में जब बड़ी-बड़ी चीज़ें बनने लगी थी ना, तो इसके लिए कच्चा माल हमेशा, सारी चीज़ अपने देश में नहीं होती, विदेशों से लानी पड़ती हैं। तो विदेशों से जब सामान आता था तो एक सागर पड़ता था यहाँ, बाल्टिक सागर, आप लोगों ने सुना भी होगा, बाल्टिक सी, बाल्टिक सागर। इस सागर में से होके शिप्स कच्चा माल लेके आया करती थी और इसका बना हुआ माल बाहर भी जाता था, सिर्फ रशिया में थोड़ी बनता था, मतलब यूज होता था। तो इस बाल्टिक सागर पे ना फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में जर्मनी ने कब्जा कर लिया। उसने अपनी पूरी शिप्स जो है इसमें लाइन में खड़ी कर दी कि भाई यहाँ से कोई गुजरेगा तो मैं नहीं छोड़ूंगा। तो एक तरह से बाल्टिक सागर पर जर्मनी का आधिपत्य हो गया। अब इसके यहाँ जो आने वाला सामान था और जो यहाँ से जाने वाला सामान था वो बंद हो गया। तो धीरे धीरे करके कच्चे माल की जितना था वो खपत हो गई, आगे कच्चा माल है नहीं, तो बड़ी दिक्कत आई। अब सोचो जहाँ पे फैक्ट्रियों में काम धंधे चल रहे थे, फैक्ट्रियां बंद कर दी। भाई फैक्ट्री का मालिक तभी काम करेगा ना जब उसका कोई प्रोडक्शन की जरूरत होगी, प्रोडक्शन की जरूरत नहीं है तो शट डाउन कर देगा। यानी बहुत सारे लेबर टाइप के लोग जो काम करते थे वर्कशॉप्स में, फैक्ट्रीज में, ये सब बंद हो गई। तो कितना बड़ा नुकसान है, इकोनॉमी पूरी पे फर्क पड़ेगा। एक तो ताकतवर लड़के मर गए हैं, इनके बड़ी सेना का नुकसान हुआ है, किसानों को नुकसान हुआ क्योंकि उनके घर से जवान बेटे गए थे, फिर इनकी वर्कशॉप्स बंद हो गई हैं, कच्चा माल नहीं मिल रहा, यहाँ से सामान बाहर नहीं जा रहा, चारों तरफ से इकोनॉमी एकदम से बैठ गई। और ये महज दो ढाई साल के अंदर हो गया, 1914 से लेके और 1917 आया है अभी। चारों तरफ बदहाली, भुखमरी, बुरा हाल, और चारों तरफ नारे गूंजने लग गए, रोटी रोटी रोटी, क्योंकि आदमी भूखा मरेगा तो और क्या करेगा। तो इस सारे के बीच में जब लोग बहुत ज़्यादा दुखी हैं, फरवरी 1917 आ गया। 14 से 16 की कहानी आपने सुन ली। 1917 की शुरुआत है, बहुत ठंड का टाइम है। इस साल ठंड भी कहते हैं बहुत ज़्यादा पड़ी, जैसे होता है ना कुछ साल ज़्यादा ठंड पड़ती है, और इतनी ठंड पड़ी कि जिसको हम कहते हैं भाई पाला पड़ा और फ्रॉस्ट, बिल्कुल चारों तरफ बर्फबारी, बुरा हाल हो गया। फसल जो खेतों में थी वो भी बर्बाद हो गई, तो और ज़्यादा भुखमरी। एक तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर की मार पड़ी थी इस देश के ऊपर, नुकसान में गए थे, ऊपर से फिर अब ये भुखमरी। तो क्या हुआ इनके देश में ना, एक चीज़ और इंपॉर्टेंट बता दूं, एक रिवर थी जिसका नाम था नेवा। इस रिवर का नाम है नेवा।
इस रिवर के ना दो तरफ दो शहर बसे हुए थे। दो शहर से मेरा मतलब है एक शहर के दो हिस्से बसे हुए थे। मान लीजिए ये यहाँ से स्टार्ट होती है, अगर हम इस तरफ से मानेंगे, आपको पता होगा ना रिवर का राइट और लेफ्ट कैसे पता चलता है, जहाँ से रिवर चलना स्टार्ट होती है वहाँ खड़े होके जिस तरफ राइट हैंड है वो राइट कहलाता है रिवर का, जिस तरफ लेफ्ट है वो लेफ्ट कहलाता है। तो अगर हम मानते हैं यहाँ से स्टार्ट हुई, मान लो यहाँ से स्टार्ट हुई, तो इस तरफ राइट हो गया, उस तरफ लेफ्ट। अगर ये यहाँ से स्टार्ट मानोगे तो उस हिसाब से उधर राइट इधर लेफ्ट। ऐसा मैं क्यों बता रही हूँ, क्योंकि इसके नदी के लेफ्ट और राइट में अलग अलग तरह के लोग रह रहे थे। जो इसका राइट साइड था ना, जो सीधा तरफ था, और जो लेफ्ट था, लेफ्ट में रहते थे अमीर टाइप के लोग, जिनमें से कि राजमहल में द विंटर पैलेस, एक मेन अगर पढ़ें हम लेफ्ट साइड में, जिसको आप कहते हैं बायां हिस्सा, इस तरफ इस देश के सार निकोलस सेकंड का बड़ा महल, जिसको हम कहते थे द विंटर पैलेस, ये था द विंटर पैलेस। इसके अलावा कहते हैं बहुत फैशनेबल एरिया था यहाँ पूरा, फैशनेबल एरिया पूरे का पूरा, और यहाँ बहुत रिच और बहुत ज़्यादा जिनके पास पैसा ज़्यादा था ना, उस टाइप के लोग थे यहाँ पर। तो कह लो अमीर इलाका था उस नदी के किस तरफ में, लेफ्ट साइड में, और उस नदी के राइट साइड में रहते थे बहुत गरीब टाइप के लोग, जो कि फैक्ट्री में काम करते थे, मजदूरी करते थे या खेती करते थे, बहुत गरीब टाइप के लोग थे। तो अमीर लोग जो हैं वो लेफ्ट साइड में हैं, बड़े-बड़े घर हैं। ड्यूमा जो थी ना, ड्यूमा जहाँ वो राजा के बड़े-बड़े आदमी बैठते थे, अब तो सारे उसी के खास हो गए थे, वो भी उसी तरफ थी। तो एक तरफ से आप देखो उस तरफ कितनी अच्छे रोड्स बनाए गए होंगे, वहाँ घर बड़े होंगे, सफाई होगी, हर चीज़ की सुविधा होगी। और नदी के दूसरी तरफ जहाँ मजदूरी करने वाले छोटे-छोटे कमरों में, दड़बे जैसे घरों में रहते हैं, जिनके पास कोई ज़्यादा सुविधा नहीं होगी। अब वहाँ पे फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में इस डिवीजन में और अंतर नजर आया। कैसे? जहाँ फसल बर्बाद हो गई, वो लड़के मारे गए, वो सब इन्हीं को तो नुकसान करेंगे, उन पे ज़्यादा असर थोड़ी आना है। तो इस तरफ के लोग रोटी रोटी के नारे लगाते हुए घूमने लग गए। अब क्या करें, कहाँ जाएं? इस तरफ ही फैक्ट्रीज थी, ये मैंने लिखा फैक्ट्रीज थी, तो फैक्ट्री में तो मजदूरी करते हैं, इनके घर थे, इनके क्वार्टर्स थे। तो जब ये भूख से मरने की कगार पर आ गए, तो एक दिन 22 फरवरी का दिन था, इस दिन एक फैक्ट्री में 22 फरवरी एक फैक्ट्री में लॉकआउट यानी ताला लगा दिया। मजदूरों ने ताला बंद कर दिया कि जी फैक्ट्री चलने नहीं देंगे, हमारी वेजेस बढ़ाओ, हमारा काम नहीं चलता, बहुत बुरा हाल है देश में, हमारा पेट नहीं भरता, हमारे बच्चे भूखे मरते हैं। तो 22 फरवरी को उस एक दिन जब हड़ताल शुरू हुई ना, तालाबंदी हुई एक फैक्ट्री में, तो उन पता चल गया आसपास सारे में, क्योंकि भाई दुख में तो सब एक हो जाते हैं ना। अब इन सबका दुख साझा था, सबके घरों के लड़के मरे थे, सब नफरत करते थे उस टाइम के राजा से, और सबको फील हो रहा था कि इस लड़ाई के चक्कर में हमारा कितना बड़ा नुकसान हुआ, कितनी फैक्ट्रियां बंद हो गई, कितने सारे वर्कशॉप्स बंद हो गए, हमारे कितने लाखों करोड़ों लोग मारे गए। तो सब दुखी थे, सबका दुख साझा था।
इसीलिए इस 22 फरवरी की एक फैक्ट्री की तालाबंदी ने कहते हैं 50 फैक्ट्री के और वर्कर्स को इकट्ठा कर दिया। सारे वर्कर्स सड़क पे आ गए। और ये अभी किस तरफ है, ये नदी के राइट साइड में है। ये 50 फैक्ट्री में इन लोगों ने कह दिया हम स्ट्राइक कर रहे हैं और अब हम ताला खोलेंगे नहीं, चाहे मालिक का कितना ही नुकसान हो। तो ये सोचो हजारों लोग हो गए, एक एक फैक्ट्री में बहुत सारे लोग काम करते थे ना। और बड़ी बात यह है कि औरतें लीड कर रही थी इस स्ट्राइक को, ये सबसे बड़ा पॉइंट था। तो 22 फरवरी 1917 को जो यहाँ पे शुरुआत हुई है तालाबंदी की, और फिर 50 फैक्ट्री के मजदूरों ने स्ट्राइक कर दी, औरतें जिसको लीड कर रही हैं, इसीलिए 22 फरवरी को इंटरनेशनल वुमेन्स डे मनाया गया था। वुमेन्स डे यानी औरतों का दिवस। अब आप कहेंगे अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस तो 8 मार्च को होता है, बिल्कुल होता है। अंतर्राष्ट्रीय आठ, अ, महिला दिवस 8 मार्च का है। जो ये डेट है ना, ये उस टाइम का रशियन कैलेंडर है जो हम आज पूरे वर्ल्ड में देखते हैं ना, जिसमें कि आज हम जनवरी में बैठे हैं और 28 जनवरी को बैठे बातचीत कर रहे हैं। तो आप ये मान लो अब इस कैलेंडर को जिसमें 28 जनवरी 2022 है ना, ये ग्रेगेरियन कैलेंडर है अब जिसको हम फॉलो करते हैं। लेकिन आप सब अपने दादा दादी से पूछ के देखेंगे तो कहेंगे सर्दियों में वो हिंदी वाले महीनों में कि फलां दिन इतने दिन, इस तरह की बातें करते हैं ना, भाई माघ है, पौष है, या, अ, फागुन लग गया या सावन लग गया, तो वो हमारा अपना कैलेंडर है। तो ऐसे ही इस देश का जो कैलेंडर था जिसको ये रशिया फॉलो करता था, इस देश के कैलेंडर के अकॉर्डिंग यहाँ डेट थी 22 फरवरी 1917। और वैसे अगर देखें हम तो ये 14-15 दिन का गैप है इसमें इनके कैलेंडर वाली अब नहीं फॉलो करते, अब ये भी ग्रेगोरियन को फॉलो करते हैं, लेकिन उस टाइम पे 1917 में जो इनका कैलेंडर था ना, उसके अकॉर्डिंग 22 मार्च और ग्रेगोरियन के अकॉर्डिंग 8 मार्च, म-, 22 फरवरी सॉरी, और ग्रेगोरियन के अकॉर्डिंग 8 मार्च, 14-15 दिन का अंतर है दोनों कैलेंडर्स में, ठीक है। तो जैसे हमारा कैलेंडर भी तो अलग है ना, जो अपना वो शक संवत पर आधारित है, इसी तरह इनका कैलेंडर था ये। तो ये इंटरनेशनल वुमेन्स डे मनाया गया 22 फरवरी को। बहुत सारे हजारों लोग हो गए भाई, एक फैक्ट्री में मान लो 700-800 लोग भी हैं, 50 फैक्ट्री में से इतने सारे लोग, तो हजारों लोग ये सब निकले सड़कों पे और सबने डिसाइड किया भाई नदी के इस तरफ कुछ नहीं रखा, अमीर आदमी है इस तरफ, ये यहाँ जाके अपनी बात रखनी पड़ेगी, क्योंकि रोटी तो इनके पास है ना, हमारे पास तो कुछ है ही नहीं, हमें तो बस डिमांड डिमांड रखनी है, और डिमांड रखने में यहाँ खड़े रहेंगे तो कौन सुनेगा, वहाँ जाना पड़ेगा। तो ये हजारों लोग इकट्ठे हुए और ये इकट्ठे होके उस नदी के लेफ्ट साइड में जहाँ फैशनेबल, अ, एरिया था, जहाँ ड्यूमा थी, जहाँ द विंटर पैलेस था, बड़े-बड़े अमीरों के घर थे, वहाँ चले गए। तो ये 22 फरवरी की बात है। अब जब इतने सारे लोग इकट्ठे होके आएंगे तो भैया बड़े से बड़ा, कोई कितना ही बड़ा सार निकोलस सेकंड हो, कोई कितने ही अमीर हो, सबको डर लगता है जनता से। जनता जहाँ इकट्ठी हो जाती है ना, वहाँ फिर सरकारें गिर जाती हैं। तो इसीलिए डर के मारे सार निकोलस ने तुरंत से वहाँ अपनी जो घुड़सवारों की सेना थी ना, बहुत बड़ी, बहुत बड़ी पुलिस फौज को इकट्ठा कर लिया और कहा भाई इन पर नजर रखो, ये इतनी भीड़ क्यों इकट्ठी हो रही है यहाँ। तो 22 फरवरी को शाम होते होते कर्फ्यू का ऐलान कर दिया गया।
अब ध्यान से समझना कैसे क्रांति आई है। ये क्रांतियां समझनी इसलिए जरूरी हैं ताकि आप अपने देश की स्थिति को भी समझ पाएं, एनालाइज कर पाएं, वहां के लोग क्या कर रहे थे, किन परिस्थितियों में उन्होंने क्या कदम उठाया। तो देखो अब जरा, 22 फरवरी को सब लोग इकट्ठे हुए, तालाबंदी एक फैक्ट्री से 50 फैक्ट्रियों में स्ट्राइक हो गई और उसी दिन ये शाम को इकट्ठे होके दोपहर में ही और चले गए लेफ्ट साइड में बनी बहुत बड़े बड़े महलों के गलियों में ढेर ढेर लोग इकट्ठे होने लग गए। तो क्या किया राजा ने, उसने पुलिस और कैवलरी बुला ली जो घुड़सवार सेना थी और कहा इन पे नजर रखो। और शाम होते होते 22 फरवरी में उस शहर में कर्फ्यू लगा दिया गया और कहा भाई यहाँ से निकलो, पुलिस ने डंडे कहा निकलो यहाँ से वरना पिटोगे, कर्फ्यू है। तो 22 फरवरी को शाम को तो सब अपने घर आ गए, अपने घर आ गए, लेकिन जो मन में गड़बड़ फील कर रहे थे ना, वो ऐसे खत्म नहीं होने वाली कि वो डंडों के डर से भाग जाएगी। 23 तारीख को इन्होंने कुछ नहीं किया, चारों तरफ शांति। 24 तारीख को ये फिर इकट्ठे हुए, 24 और 25 फरवरी को फिर इकट्ठे होके ये फिर शहर के उसी अमीर वाले इलाके में पहुंच गए। अब ये कुछ कर नहीं रहे हैं, ये सिर्फ वहां इकट्ठे होकर स्लोगन्स बोलते हैं, नारेबाजी करते हैं। और अभी ऐसा भी नहीं है कि ऐसा लग रहा है कि आतंक फैलाएंगे कुछ या कुछ गड़बड़ करेंगे। तो फिर राजा ने कहा कि ठीक है भैया, तो गड़बड़ पे ना उतरना है। उसने फिर कैवलरी बुला ली अपनी, फिर से पुलिस को एक्टिव कर दिया कि कुछ भी करें तुरंत फायरिंग कर देना। वैसे भी 1905 में याद करो ब्लडी संडे पे इकट्ठे 100 लोगों को गोली से मरवा दिया था, 300 लोगों को गोली लगी थी जिनमें कि वो घायल हुए थे। तो इस राजा के लिए कोई नई बात नहीं है। और सार निकोलस द्वितीय आज से 15-17 साल पहले, 10-12 साल पहले ऐसा कर चुका है, तो नॉर्मल लोग इसके लिए भी प्रिपेयर हैं कि ऐसा भी हो सकता है। राजा भी तैयार है और प्रजा भी तैयार है। अब क्या हुआ, 25 फरवरी तक ये सब चीजें सिर्फ स्लोगन्स में थी, लोग नारेबाजी कर रहे थे। 25 तारीख को राजा को लगा कि कहीं ये ड्यूमा मेरे सिर पे ना बैठ जाए और ड्यूमा मुझे सलाह देने लग जाए। ड्यूमा याद है ना आपको, उसने बनवाई थी और फिर 10-12 साल कहा था कि तुम कोई संस्था पंस्था नहीं बनाओगे, ड्यूमा बन गई। 25 फरवरी को राजा का दिमाग घूमा और राजा के मन में पता नहीं क्या आया, इसको लगा ड्यूमा गड़बड़ करेगी, तो इसने 25 फरवरी को ड्यूमा को खत्म करवा दिया। इसने कहा ड्यूमा को सस्पेंड करता हूं मैं, इसको आ, हटा रहा हूं, सस्पेंड करता हूं। ये बात बहुत ज़्यादा चुभ गई आम जनता को भी, क्योंकि उनको लग रहा था ड्यूमा में हमारे भी तो आदमी है ना, और रही सही कसर ड्यूमा के हटाए हुए लोगों ने पूरी कर दी। यहाँ से जो लोग हटाए गए उन्होंने जाके और लोगों के बीच में भाषण वाषण दिए, जिससे जनता भड़क गई। और भड़क गई तो फिर जनता ने बस उसके बाद तो वो तो ना भाई, जनता जब तक इकट्ठी थी, अभी उनको कोई लीड नहीं कर रहा था। जब वो 22 तारीख को इकट्ठे होके आए तो उनका कोई लीडर नहीं था, जब वो 24 को इकट्ठे होके आए तो कोई लीडर नहीं था। 25 को उनको लीडर मिल गए। कौन लीडर? जो ड्यूमा से निकाले गए हैं। अब 25 को जब उनको लीडर्स मिल गए, उन्होंने भी कहा भाई हम भी तुम्हारे साथ हैं, हमारे साथ भी नाइंसाफी हुई है। तो 26 तारीख को फिर इकट्ठे वो वापस से आके और शहर को घेर के, और इस बार जितने अमीर लोग थे इनके घरों के बाहर और सब जगह जमघट लग गए बड़े बड़े। अब जैसे होता है ना भाई शहर में पता नहीं कब क्या हो जाए, ऐसा सा माहौल हो गया। और 27 फरवरी को तो इन्होंने स्टेप लिया और इन लोगों ने जो पुलिस स्टेशंस थे ना उनके ऊपर हमला बोल दिया। क्यों पुलिस स्टेशन पे क्यों? क्योंकि यहाँ से हथियार मिलेंगे। आपको याद है बास्तील जेल तोड़ी थी फ्रेंच रिवॉल्यूशन की स्टार्टिंग जब हुई थी 14 जुलाई 1789 को, कि इस जेल में भाई हथियार होंगे। कैदी कितने मिले थे? सात ना, लेकिन बास्तील जेल का तोड़ना उनका परिचय था कि हमने क्रांति की या बगावत की शुरुआत कर दी। तो ऐसे ही यहाँ पे 27 फरवरी को पुलिस स्टेशन पे इन लोगों ने आ, हमला कर दिया इस पब्लिक ने, और पुलिस स्टेशन में जितने सामान वामान गोली बारूद मिले उन सबको उन्होंने लूट लिया, पुलिस वालों को मार भी दिया। फिर इसके बाद ये क्रांति की ना एक मशाल, देखो सीरीज कैसे 22 से स्टार्ट हुई, छोटी सी बात थी, एक तालाबंदी हुई थी, किसी को नहीं पता था क्या होगा, कैसे 50 स्ट्राइक करके आ गए हजारों, और फिर कर्फ्यू के बाद चले भी गए, एक दिन बाद फिर वापस हो गए, फिर ड्यूमा भंग कर दी वहाँ, ड्यूमा के लीडर्स ने सरकार के खिलाफ, राजा के खिलाफ बोला, तो कैसे एकदम से सारी चीज़ें सीरीज में घटती चली गई। और फेब्रवरी खत्म होते होते आप लगा लो फेब्रवरी एंड आने वाला, बाईस से शुरू हुई है सीरीज जो स्टार्ट हुई, सत्ताईस फरवरी को पुलिस स्टेशन पे हमला, फिर धीरे धीरे करके सारी बिल्डिंग्स बिल्डिंग्स पे इन्होंने हमला हमला कर दिया। और क्या हुआ, जब ये हमला हुआ तो राजा ने फिर अब कैवलरी बुलाई रखी थी, जो घुड़सवार सेना थी पुलिस, राजा ने कहा इनको पीटो, चलाओ गोलियां। तो इस बार कैवलरी मुकर गई। जब जनता को पुलिस और फौज का साथ मिल जाए ना, फिर राजा की शक्ति खत्म मान लो। अब इस यहाँ की जो पुलिस थी, जो ये इसकी कैवलरी थी, इसने कहा हम नहीं चलाएंगे गोली, ये हमारे ही तो माँ बाप, हमारे ही तो ताऊ चाचा मामा हैं। क्योंकि आप ये देखो जो लोग इसकी सेना में थे, गरीबों के लड़के ही तो होते हैं सेना में, सेना में कोई अमीर आदमी थोड़ी, इंडस्ट्रियलिस्ट थोड़ी अपने बेटे को भेजता है। भाई गोली खाने के लिए कौन जाता है सरहद पे, या गोली खाने के लिए कौन तैयार होता है जिसके घर में रोटी नहीं है, अदरवाइज तो आदमी अपनी रोटी खा के खुश होता है ना। तो इस पूरी सेना में जितने लोग थे 1905 में गलती कर चुके थे और लोग भूले नहीं, अभी 10-15 साल पुरानी तो बात थी वो। यहाँ की कैवलरी ने कहा हम नहीं करेंगे जिन पे अटैक। और तो और कहते हैं उनका एक अफसर था जो चिक चिक करने लग गया कि कैसे नहीं करोगे तुम नौकरी करते हो, तो उन्होंने उसको शूट कर दिया, वहीं मार दिया। और तीन रेजिमेंट्स ने तो बिल्कुल स्पष्ट कह दिया कि हम अब इनके साथ हैं और हम बगावत करेंगे और इस सार निकोलस सेकंड के खिलाफ। यानी अब सोचो वो लोग जो सरकार के खिलाफ थे उनको साथ मिल गया सेना का, फौज का, तो बस फिर क्या था। अब सार जो है ना उसके बुरे दिन शुरू हो गए और सार निकोलस द्वितीय ये सब इकट्ठे। अब सोचो ये कौन कौन इकट्ठे हैं, सेना भी इकट्ठी हो गई और ये लोग भी इकट्ठे हो गए। तो अब इन्होंने अपनी अटैक तो कर ही रखे थे वहां जगह जगह पे, इन्होंने अब कब्जा कर लिया। कहाँ पर? जहां पे ड्यूमा बैठती थी ना, मैंने बताया था बिल्डिंग थी अमीरों के इलाके में, उस ड्यूमा वाली बिल्डिंग में ही जो रॉयल बिल्डिंग थी इनके यहाँ पर, इसमें ही ये लोग भी घुस गए और इन्होंने अपनी मीटिंग की और कहा अब के बाद हम लोग सोवियत हैं। तो यहाँ से इनके नाम के आगे सोवियत जुड़ गया। तो सोचो सोवियत में कौन कौन है? सोवियत में वो लोग हैं जो बड़े बड़े आर्मी के ऑफिशियल्स थे या फिर ड्यूमा से निकाले गए लोग थे, और इस तरह के लोगों ने इकट्ठे होकर सोवियत बना दी। तो सोवियत एक ताकतवर संस्था बन गई। किसके विरोध में है ये? सार निकोलस सेकेंड। अब इन्होंने कहा अगले दिन हम जाके मार्च शुरू हो गया, तो उन्होंने कहा भाई हम राजा से मिलेंगे और राजा को कहेंगे गद्दी छोड़, तू नहीं है इस काबिल की तू देश चला पाया, तू जनता के लिए कुछ कर ही नहीं पाया, तूने कितने लाखों लोग तो मरवा दिए। तो ये जब उसके पास मिलने गए, एक डेलीगेशन गया, दस पंद्रह आदमी इकट्ठे होके, तो वो जो आ, राजा था इनका सार निकोलस सेकंड, उसके पास जो कमांडर था, जो आर्मी का मुखिया था, उसने कहा सर अब सारी परिस्थिति हमारे हाथ से जो है ना वो निकल गई, अब बात नहीं बनेगी, सबसे बढ़िया आप गद्दी छोड़ दो। और उसके कहने पर सार निकोलस द्वितीय ने अपनी गद्दी का त्याग कर दिया। 2 मार्च 1917 सार ने गद्दी त्याग दी। तो पूरे देश में खुशी की लहर कि भैया हमें इस राजतंत्र से जिस जो निरंकुश था, जिस पे कोई अंकुश नहीं, जिसका ड्यूमा भी कुछ नहीं बिगाड़ पाती थी, उससे छुटकारा मिल गया। खुशी की लहर तो है, लेकिन अभी भुखमरी है, गरीबी है, बदहाली है, तंगी है, बेरोजगारी है, वो प्रॉब्लम्स एज इट इज़ हैं। तो राजा के हटने से देश नहीं सुधरेगा, अभी देश को सुधारने के लिए काम करना पड़ेगा, क्योंकि प्रॉब्लम्स के लिए तो काम करना पड़ता है। तो आप ये लगा लीजिए कि मार्च आते आते अब यहाँ पे सोवियत ने काम करना शुरू कर दिया। अब ये सोवियत क्या है? ये उन लोगों की संस्था है जो बड़े-बड़े या तो अधिकारी थे आर्मी वगैरह में, या फिर ड्यूमा के जो सस्पेंड किए हुए लोग थे, वो भी अमीर थे। ज़्यादातर जो लोग थे ना वो अच्छे खासे खाते पीते परिवारों के ही थे सोवियत में भी, क्योंकि एवरेज आदमी को नहीं, जो उन सेना वैना के बड़े अफसर थे ना वो बने थे सोवियत का हिस्सा। तो अभी आप ये मान के चलो कि ये जो सरकार बनी है इसमें भी बहुत ज़्यादा कॉमन मैन नहीं है। इसको नाम दे दिया प्रोविजनल गवर्नमेंट, यानी कुछ दिनों के लिए जो काम करेगी ऐसी सरकार। सबने मिलके कहा भाई हम एक काम करेंगे, अपनी कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली बनाएंगे, अपना संविधान लिखेंगे, पर संविधान लिखने में टाइम तो लगता है ना, कल तो संविधान एक दिन में लिख के तैयार नहीं होगा, तब तक देश कौन चलाएगी? तो प्रोविजनल गवर्नमेंट चलाएगी। प्रोविजनल गवर्नमेंट किसने बनाई है? सोवियत ने। सोवियत में कौन है? जो वो आर्मी के बड़े बड़े अफसर थे या ड्यूमा के सस्पेंडेड आदमी। तो ठीक है, देश चल पड़ा। अब ये हो गया कि चलो राजा हट गया, लेकिन अभी देश के पास कोई तगड़ा लीडर नहीं है। इस सोवियत ने कहा भाई देश में जो प्रॉब्लम्स थी ना, जो राजा ने क्या कर रखा था कि कोई यूनियन नहीं बनेगी, इलीगल है यूनियन बनाना, कोई सोवियत नहीं बनेगी। इन्होंने कहा भाई सोवियत भी बनेगी, कमिटीज भी बनेगी, जिसको जो करना है अपनी ट्रेड यूनियन बनाओ, कुछ करो देश के लिए, भलाई के लिए, जो मन करे ना तुम्हारा अपने फायदे के लिए करो, और देश को आगे बढ़ाने के लिए जितना हो सके इकट्ठे होकर काम करेंगे। इसका मतलब स्टार्टिंग में ये ठीक ठाक थे। जब इन्होंने कहा ना अलग अलग यूनियंस बनाओ और ये सब चीज़ों की आज़ादी दे दी, असेंबली वगैरह की, उस टाइम पर आप याद कीजिए एक पार्टी हुआ करती थी बोल्शेविक, पढ़ा था ना हमने, मेंशेविक बोल्शेविक, जिसका लीडर कौन था? लेनिन। अब इस पार्टी का लेनिन अब तक देश निकाले में था, बड़े लीडर थे लेनिन, वो देश निकाले में थे क्योंकि सार के टाइम में कह दिया था कि भाई इनको देखते ही मार देना है, तो उस टाइम पे फिर इनको अपनी जान बचाने के लिए देश से बाहर जाना पड़ा। जैसे ही देश आज़ाद टाइप हो गया, आज़ाद इन द सेंस राजा के प्रशासन से बाहर आ गया, तो वापसी हो गई बोल्शेविक पार्टी के लीडर लेनिन की। तो लेनिन वापस आ गए। अब लेनिन जो हैं आप जानते हैं ये कार्ल मार्क्स की चीज़ों को बहुत फॉलो करते थे और ये तो कम्युनिज्म के सबसे बड़े समर्थकों में पहला नाम इन्हीं का आता है। तो लेनिन ने आते ही एकदम से बहुत सारी चीज़ों में बदलाव की कोशिश की और इन्होंने आते ही एग्जाइल में से वापस आए क्योंकि देश आ, से बाहर थे, तो आते ही सबसे पहला काम किया अप्रैल के नाम पे, अप्रैल के महीने में थीसिस दिए।
अप्रैल थीसिस ये क्या है? इन्होंने तीन बहुत बड़ी बातें कही कि भाई ठीक है, राजा को तो हमने हटा दिया, अब राजा अपने देश में नहीं है, लेकिन जो सरकार बैठी है इसको काम करने पड़ेंगे और काम करने का एक तरीका होगा, ऐसे नहीं कि भाई बैठ गई है बस प्रोविजनल गवर्नमेंट बन के और मजे कर रहे हैं। इन्होंने तीन बहुत बड़ी बातें कही, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से समझो इन्होंने क्या कहा। अप्रैल थीसिस किसी भी एग्जाम में आ जाएंगी, चार चीजें कहेंगी कौन सी अप्रैल थीसिस का पार्ट नहीं था, तो हमें तीनों बातें याद हों, बड़ा आसान है, एल बी डब्ल्यू ऐसे ही याद कर लेना, है ना। लेग बिफोर विकेट होता है ना क्रिकेट में, तो यहाँ एल बी डब्ल्यू थोड़ा सा अलग है। एल का मतलब है, इन्होंने कहा जो लैंड हमारे पास है ये किसानों को मिलनी चाहिए, पीजेंट्स को, क्योंकि हमने देखा था कि लैंड जो थी वो अमीर अमीर टाइप के ज़मींदार, सामंत और इन सब के पास थी। इन्होंने कहा नहीं, ज़मीन पे हक होना चाहिए किसान का। तो इन्होंने क्या कहा कि लैंड को रीडिस्ट्रीब्यूट करेंगे और पीजेंट तक पहुंचाना चाहिए। दूसरा बी का मतलब इन्होंने कहा बैंक्स, बैंक्स को क्या कर दें, नेशनलाइज्ड कर दें, सारे बैंक्स को नेशनलाइज्ड कर दिया जाए। हमारे यहाँ भी तो नेशनलाइज्ड हुए थे ना बैंक इंदिरा गांधी के टाइम में 1969 में पहली बार, तो इसने, इन्होंने उस टाइम पे कहा कि भाई बैंक्स को नेशनलाइज्ड करेंगे। तीसरा डब्ल्यू, डब्ल्यू का मतलब इन्होंने कहा वर्ल्ड वॉर से बाहर निकलो, बाहर आ जाओ, क्योंकि अभी तो वर्ल्ड वॉर चल रही है। आप सोचिए ये देश 1914 से 16 में 70 लाख सैनिक खो चुका है, 30 लाख की आबादी इसकी परेशान है, इसके यहाँ रोटी की किल्लत हो गई है, और कैसे इनके देश के सिस्टम में एकदम से बुरा हाल मचा, कैसे स्ट्राइक्स और ये सब है। उस दौर में इन्होंने कहा वॉर से हमें निकलना चाहिए, वॉर बहुत नुकसान कर रहा है। तो ये तीन पॉइंट बहुत तगड़े और बहुत अच्छे पॉइंट थे, इनको कहा जाता है अप्रैल थीसिस। मान लीजिए एग्जाम में एक पॉइंट और कुछ बना देंगे और कहेंगे कौन सा लेनिन के अप्रैल थीसिस में शामिल नहीं था, तो ये तीनों आपको याद रखने हैं, ठीक है। अब इन्होंने अप्रैल थीसिस दिए, धीरे धीरे इन्होंने देखा कि जो ये सरकार बनी है ना, ये भी ठीक काम नहीं कर रही। इस सरकार का मुखिया था केरेंस्की, इस सर, जो प्रोविजनल गवर्नमेंट थी, इनको प्रोविजनल गवर्नमेंट में गड़बड़ लगती थी, तो इन्होंने जगह जगह कहा भाई खूब सारी ट्रेड यूनियंस बनाओ, क्वेश्चनिंग करो, आप जो लोग मजदूरी कर रहे हैं, जो लोग गांव में हैं, बड़े बड़े ज़मींदार किसानों के अंडर जो काम कर रहे हैं, उनसे क्वेश्चनिंग करो, और जो बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट के फैक्ट्रियों में काम करते हैं आप उनसे क्वेश्चनिंग करो भाई कैसे पैसा कमाते हैं, प्रॉफिट का कितना हिस्सा उनको मिलता है, आपको क्या मिलता है। यानी लोगों के दिमाग में आइडियाज़ डालने का काम किया लेनिन ने, और लेनिन की इन बातों से कहीं ना कहीं लोगों ने सबक लिया, बहुत सारी बड़े लेवल पे ट्रेड यूनियंस बनने लग गई, क्योंकि अब तो कुछ भी इलीगल नहीं था ना, अब तो सारी चीज़ें बन सकती थी। जगह जगह तरह तरह की कमेटीज बनने लग गई, कमेटीज बनने लग गई, और तो और आर्मी में भी कमेटीज बनने लग गई अलग अलग तरह की, जो अपने हकों की बात करती थी। तो अब हर तरफ लोग ना जागरूक हो रहे हैं, और इनको जागरूक बनाने में एक बहुत बड़ा काम किसने किया है, लेनिन महाशय ने। बहुत बड़े आदमी थे, बहुत पढ़े लिखे और काबिल आदमी थे। बोल्शेविक पार्टी धीरे धीरे, अच्छा एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट, इन्होंने कहा बोल्शेविक पार्टी का नाम बदलो तुरंत में। देखो अप्रैल थीसिस में और इसमें बहुत जल्दी जल्दी काम कर रहे हैं ये, अपनी पार्टी का नाम बदल के इन्होंने कहा इसका नाम होना चाहिए कम्युनिस्ट पार्टी। तो रशिया में बोल्शेविक पार्टी का ही नाम बदल के क्या कर दिया गया, कम्युनिस्ट पार्टी। और उन्होंने कहा हमें तुरंत चीज़ों को बदलना है। वो नहीं खुश थे प्रोविजनल गवर्नमेंट के काम करने के तरीके से। वो लोगों को आइडिया दे रहे थे कि अपने हकों के लिए उठो, अपने हकों की आवाज़ बुलंद करो। और वो मजदूरों को कह रहे थे तुम क्वेश्चनिंग करो ना इन अमीरों से कि ये जो इतना बड़ा सिस्टम चलाते हैं इसमें ये तो कभी आके काम नहीं करते, काम तो तुम करते हो, उसका कितना परसेंट इनको मिलता है और तुम्हें क्या मिलता है। तो अब धीरे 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 ट्रेड यूनियंस बढ़ती चली गई, मतलब हर तरफ ना मेंबर्स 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 बढ़ते चले गए। और कहते हैं कि 1917 में ही इन्होंने अप्रैल थीसिस दी है और जून में जाके एक बहुत बड़ी, जैसे ऑल इंडिया लेवल पे होते थे ना हमारे यहाँ, इस तरह रशिया में ऑल रशियन लेवल पे, पूरे रशिया के लेवल पे कांग्रेस बहुत सारी सोवियत्स बुलाई गई। तो कहते हैं उस टाइम पे 500 सोवियत्स ने अपने रिप्रेजेंटेटिव भेजे थे। यानी कितनी संस्थाएं बन गई। ये संस्थाएं शहरों में भी हैं, गांवों में भी हैं, ये मजदूरों की भी संस्थाएं हैं, किसानों की भी हैं, सैनिकों की भी हैं। इस बात से आप ये समझिए कि लेनिन के विचार हर जगह जा रहे थे। लेनिन के विचार सेना में भी काम कर रहे थे, लेनिन के विचार गाँव में भी पहुंच रहे थे। गाँव में खैर थोड़े रिवॉल्यूशनरी अलग सोच के थे, लेकिन कहीं ना कहीं प्रभावित थे। और लैंड डिस्ट्रीब्यूशन, लैंड रीडिस्ट्रीब्यूशन की, भाई ज़मीन के वापस हमें मिलनी चाहिए ज़मीन, ज़मीन का बंटवारा लॉजिकल होना चाहिए, इस तरह की बातें उठने लग गई थी। तो धीरे धीरे करके लोग जागरूक बन रहे थे। और इस जागरूकता का फायदा लेनिन को ये मिला कि उन्होंने बहुत जल्दी ही ये बात कह दी कि ये जो पार्टी है ना, ये ठीक काम नहीं कर रही है। और लोगों को उन्होंने सोचने के लिए एक दिशा दे दी, एक तर्क शक्ति विकसित कर दी, क्योंकि हर किसी को लगने लगा कि हाँ भाई हमें क्वेश्चनिंग करनी चाहिए। तो अब जो प्रोविजनल गवर्नमेंट है ना, उसके पैर जो हैं वो थोड़े से हिलने लग गए। तो प्रोविजनल गवर्नमेंट जो किसने बनाई थी, हमने पढ़ा था सोवियत्स ने बना रखी थी, लेकिन इसमें हम याद करें आर्मी के बड़े-बड़े ऑफिसर्स थे, इसमें जो इंडस्ट्रियलिस्ट थे थोड़े बहुत वो लोग थे, क्योंकि ड्यूमा कोई नॉर्मल आदमी की तो थी नहीं, ड्यूमा तो उन लोगों की थी ना जो पैसे वाले थे। भाई तीसरी ड्यूमा बेशक कंजर्वेटिव्स की थी, लेकिन थे तो पैसे वाले, इसमें कोई एवरेज और गरीब आदमी थोड़ी था। तो अब इनको ऐसा लगने लगा कि ये ठीक काम नहीं कर रही है, और गवर्नमेंट को लगने लगा कि ये आदमी हमारे लिए नुकसान करेगा, ये दुनिया को भड़का रहा है। और इसीलिए उन्होंने धीरे-धीरे करके और जो ये थे ना, जो ये कामकाज कर रहे थे जगह-जगह जाके, इसके खिलाफ इनको दबाने के लिए ऑपरेशंस चलाने स्टार्ट कर दिए। और एक ऐसा दौर भी आया जिसमें कि कहते हैं बोल्शेविक पार्टी या कम्युनिस्ट पार्टी के लीडर्स को या तो भाग जाना पड़ा या अंडरग्राउंड हो जाना पड़ा। ऐसा दौर भी देखा, मतलब चारों तरफ से कि इनको बोलने दिया तो ये जनता को भड़का देंगे। ये कौन कर रही थी? प्रोविजनल गवर्नमेंट। लेकिन बुलंद आवाज़ कितने दिन दबनी थी, वो तो बाहर आनी ही थी। धीरे धीरे करके अंदर ही अंदर सेना में भी लेनिन के का जो लेनिन की बातों से प्रभावित थे वो लोग तैयार हो रहे थे और पूरी बड़ी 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 इनके ग्रुप्स बनते जा रहे थे। तो सेना भी इनके फेवर में आ गई थी बड़े हिस्से में, ऐसे ही मजदूर इनके फेवर में थे। तो एक तरह ना समाज का बड़ा हिस्सा लेनिन की विचारधारा को मानने भी लग गया था और उन्हें फील होता था कि केरेंस्की ठीक नहीं काम कर रहा है और ये लेनिन ठीक विचार दे रहे हैं, ये समाज में जैसा बदलाव कह रहे हैं वैसा आना चाहिए। तो धीरे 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 करके कहते हैं अंदर ही अंदर संगठन ने काम करना शुरू किया हुआ था और ऊपर से लग रहा था कि सब चीज़ें शांत हैं, लेकिन अंदर अंदर लोगों के मन में ये बात चल रही थी कि केरेंस्की ठीक काम नहीं कर रहा है। और अक्टूबर आते आते ये बहुत बड़ा चेंज सोसाइटी में फिर से आने की तैयारी हो गई और इसीलिए अक्टूबर क्रांति कहलाती है। एक तो फरवरी में क्रांति हुई, उस टाइम उन्होंने सार निकोलस को हटाया था, लेकिन उसके बाद कोई ताकतवर सरकार तो नहीं बन पाई थी ना, प्रोविजनल गवर्नमेंट बनी थी। अब अक्टूबर में 16 अक्टूबर को कहते हैं लेनिन ने पूरी प्लानिंग कर ली और इन्होंने कह दिया कि भैया ये सरकार जो है ना प्रोविजनल, ये डिक्टेटरशिप के रास्ते पे है, अगर हमने अब कदम नहीं उठाया तो जैसे जर्मनी में आगे जाके हमने पढ़ा नहीं था जर्मनी में डिक्टेटर कैसे आ गया था, ऐसे ही अगर ये उस टाइम पे क्विक एक्शन ना लेते तो हो सकता है प्रोविजनल सरकार गवर्नमेंट जो थी वो डिक्टेटरशिप पर उतर आती, ऐसा लेनिन को लगने लग गया। तो लेनिन ने कह दिया कि ठीक है भैया अब इकट्ठे होकर हमें काम करना है। आर्मी में एक बहुत बड़ी टीम बनाई गई, ये सब गुपचुप तरीके से चल रहा था, खुलेआम नहीं हो रहा था, क्योंकि अब सरकार स्ट्रिक्ट थी और वो इन लोगों को उतना काम नहीं करने दे रही थी। तो एक ट्रॉट्स्की करके एक नाम था, बड़े लीडर थे भी, ट्रॉट्स्की, इन्होंने आर्मी में पूरा संगठन तैयार कर लिया। बड़े थे ये, अफसर थे बहुत बड़े आर्मी के, इन्होंने आर्मी में बहुत सारे लोगों को बोल्शेविक पार्टी या कम्युनिस्ट पार्टी कह लीजिए, उसकी विचारधारा से अवगत करा के एक तरह से अंदर ही अंदर सेना तैयार कर ली थी, सेना में रहते हुए सेना तैयार कर ली थी। तो ये सब अक्टूबर में चल रहा था। 24 अक्टूबर का दिन आया और ये क्रांति की शुरुआत का दिन कहलाता है। इस दिन सुबह उठते ही क्रांति की शुरुआत हो गई, लगातार कई घटनाएँ हुई और सब कुछ बदल गया। विद इन फ्यू डेज सब चीजें, सब सिस्टम बदल गया। क्या हुआ, जो केरेंस्की था ना, प्रधानमंत्री जो हेड था, जो प्रोविजनल गवर्नमेंट का हेड था केरेंस्की, ये इसको पता चल गया कि भैया केरेंस्की गड़बड़ चल रही है। तो कहते हैं ये उस दिन राजधानी से बाहर चले गए। कुछ लोग कहते हैं देश छोड़ के भाग गए, लेकिन कुछ कहते हैं कि मदद लेने के लिए बाहर गए थे। अब जो भी हुआ होगा, ये देश में नहीं थे, मतलब ये मेन राजधानी में नहीं थे, जहाँ की सारा शहर और सारी चीज़ें थी वहाँ ये नहीं थे। तो केरेंस्की तो चले गए, लेकिन जो इनकी सरकार का फेवर करते थे, जो बहुत सारे लोग इनके फेवर में भी तो थे ना, कभी भी होता है ना देश में, ऐसा नहीं होता कि एक के फेवर में सब हों, दो बड़े लीडर हैं तो आप मानिए आधे लोग उस तरफ आधे लोग उस तरफ, ऐसा चलेगा। तो जो गवर्नमेंट के लॉयल अधिकारी थे ना, उन लोगों ने बोल्शेविकों के यानी लेनिन के अंडर जो पार्टी काम कर रही थी उनके दफ्तरों पे अटैक कर दिया। और दो बड़े-बड़े अखबार निकलते थे जहां से लोग जागृत होते हैं, क्योंकि अखबार पढ़ के ही लोगों में जागृति आती है। आजकल तो लोग अखबार पढ़ते ही नहीं है। पहले लोगों को जगाने का रास्ता हुआ करते थे अखबार और मैगजीन्स, और कोई तरीका नहीं था। तब फेसबुक और व्हाट्सएप और ये सब चीज़ें वायरल नहीं हो सकती थी। तो उन्होंने फटाफट जाके और उनके दो दफ्तरों को बंद करवा दिया, दो दफ्तरों पर छापा मारा, उनको बंद करवा दिया। फिर इन्होंने इस तरह ना कई सारी चीज़ों में उसी दिन, सेम दिन ये काम हुआ है। तो जब ये काम कर रहे थे तो मैंने आपको बताया कि लेनिन ने एक बड़ी फौज अपनी अपनी विचारधारा से जो प्रभावित थी वो सेना में भी खड़ी कर रखी थी, वो मजदूरों में भी खड़ी कर रखी थी, वो आम जनता में भी खड़ी कर रखी थी। तो आज वो दिन था जब दोनों तरफ से अपने अपने काम करेंगे, केरेंस्की के चाहने वाले भी अपना काम करेंगे और लेनिन के चाहने वाले भी अपना काम करेंगे। केरेंस्की के चाहने वालों ने क्या किया, इनके दफ्तरों पे अटैक कर दिया, इनके दो अखबार जहां से निकलते थे उन सबको शट डाउन करवा दिया, ठीक है। उसके बाद सरकार ने कहा टेलीफोन और टेलीग्राफ, तो टेलीफोन उस टाइम तक था, टेलीफोन और टेलीग्राफ पे कब्जा कर लो ताकि ये मैसेज एक जगह से दूसरी जगह ना पहुंचा पाएं। आप देखते नहीं कई बार जब गड़बड़ होती है तो इंटरनेट रोक दिया जाता है कि भाई दंगे वंगे ना भड़कें, तो उस टाइम इंटरनेट था नहीं था लेकिन टेलीफोन तो था। तो टेलीफोन और टेलीग्राफ जो चलते थे जिससे बार कोड और इन सब के थ्रू मैसेज जाते थे, इन सबको ब्लॉक करवा दिया, मतलब अपने कंट्रोल में ले लिया। जब ये ऐसा कर रहे हैं तो बोल्शेविक पार्टी के लोग भी एक्टिव हो गए और वहां मैंने आपको बताया ट्रॉट्स्की जो था सेना में, उस तरफ उन्होंने अपना कमान संभाल ली, उन्होंने कहा बस अब आर पार की लड़ाई होगी। इस तरफ इन्होंने काम करना शुरू किया, उस तरफ उन्होंने उन्होंने क्या किया, एक शिप थी उनके पास ऑरोरा। देखो जब देश को, समाज को, व्यवस्था को बदलना हो ना, तो सबसे पहले आपको ऐसा नहीं होता एक दिन में गए जी हम क्रांति करेंगे आज, ऐसे क्रांति नहीं होती। क्रांति के लिए प्लानिंग्स करनी पड़ती हैं, आपके पास संसाधन भी होने चाहिए। अब जो ये ट्रॉट्स्की है ना, इनके पास ये सेना में बड़े आदमी हैं तो इनके पास साधन भी तो हैं। ऑरोरा नाम की एक बड़ी शिप नेवा नदी में लाई और उस शिप से विंटर पैलेस के सामने जाके, क्योंकि विंटर पैलेस नदी के मैंने आपको बताया था लेफ्ट साइड में था, तो वहां पे जाके उस पे बमबारी की विंटर पैलेस पे, जो आ, सार निकोलस का घर नहीं था पहले, अब वहां सारे इस तरह के बड़े बड़े ऑफिशियल्स रहते थे, वहां बमबारी की। और फिर उसके बाद ये कौन कर रहा है, ये बोल्शेविक पार्टी के लोग हैं, जो ट्रॉट्स्की है ना वो बोल्शेविक को मानता है आदमी। तो ऐसे बहुत सारे उतार के इस तरह के बहुत सारी नाव और ये सब, और जहां जहां उस नदी के उस तरफ जो जो बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स थी इन सब पे अटैक किया। और कहते हैं शाम होते होते सारे मंत्री मंत्री जो बड़े बड़े आदमी थे प्रोविजनल गवर्नमेंट के, उन सबको पकड़ लिया, बहुत लोगों ने सरेंडर कर दिया, जो नहीं माने उनको मार भी दिया। और इस तरह से पूरे शहर पे कब्जा हो गया बोल्शेविक पार्टी के लोगों का या लेनिन की पार्टी के लोगों का। और शाम होते होते ये हो गया कि ठीक है अब सारी चीजें अंडर कंट्रोल है, यानी केरेंस्की के हाथ से सत्ता छीन ली गई। और अब सत्ता किसके हाथ में आ गई है, अब सत्ता आ गई है उन लोगों के हाथ में जो तरह तरह की सोवियत्स के मेंबर हैं। फिर धीरे धीरे देश में एक परिवर्तन आ गया और अब सिस्टम जो है ना वो प्रोविजनल गवर्नमेंट का नहीं है, अब यहाँ क्रांति हो गई है, अक्टूबर क्रांति। और धीरे धीरे करके हमने देखा कि यहाँ पे सोशलिज्म की विचारधारा से सरकारें चलने लग गई। खैर लेनिन बहुत लंबे नहीं टिके, 1924 तक लेनिन रहे और उसके बाद फिर इस देश में स्टालिन ने कमान संभाली। फिर यहाँ पंचवर्षीय योजनाएं आई, फिर इन लोगों ने खेती पे काम किया, मजदूरों के लिए काम किया और बहुत सारे कारखाने लगा दिए और स्कूल्स पे काम किया, इन लोगों ने जो है मेडिकल फैसिलिटी पे काम किया, जो औरतें मजदूरी करती थी उनके बच्चे, छोटे बच्चे रखने के लिए क्रेचेस खोल दिए उस टाइम पर। यानी ओवरऑल एजुकेशन पे, मेडिकल फैसिलिटी पे और रोजगार पे बढ़ चढ़ के काम किया इस सरकार ने। तो इसका बहुत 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 ज़्यादा स्टार्टिंग में ही एकदम से जैसे ना भाई नाम सा चल पड़ा और कहीं ना कहीं दुनिया के हर देश में समाजवाद की कल्पना लोग करने लग गए और दुनिया ने एक सीख भी ली कि किस तरह से अगर सरकारें गलत करती हैं या राजतंत्र में गलत होता है तो लोग किस तरह से प्लान्ड तरीके से, ऑर्गेनाइज तरीके से इस तरह के लोगों को, राजशाही तंत्र को उखाड़ के फेंक सकते हैं। पर उनके पास एक अच्छा लीडर होना चाहिए, उनके पास साधन होने चाहिए, उनकी एक ऑर्गेनाइजेशन होनी चाहिए और उनका एक मैच्योर जो है ना एक विजन होना चाहिए। एक दिन में चलने वालों से क्रांति नहीं होती, क्रांति के लिए परिपक्वता होनी चाहिए। पार्टीज बनती हैं, लीडर्स उसमें जो है ना वो निकलते हैं बाहर, फिर वो लोगों को अपनी विचारधारा से प्रभावित करते हैं, फिर जनता उनके साथ जुड़ती है और जब जनता साथ जुड़ जाती है, जब सेना साथ जुड़ जाती है, फिर समाज में, सोसाइटी में और सिस्टम में परिवर्तन आते हैं। तो ये थी हमारी Russian Revolution. लेनिन का बहुत बड़ा योगदान था अक्टूबर क्रांति में। फरवरी वाली क्रांति में कोई बड़ा लीडर नहीं था, फरवरी की क्रांति जनता ने खुद की थी, लेकिन उसके बाद कोई ताकतवर सरकार नहीं बन पाई थी, इसीलिए अक्टूबर में 1917 में ही दोबारा क्रांति हुई और हमने देखा किस तरह से पूरी व्यवस्था को बदल के रख दिया यहाँ की जनता ने। लेकिन यहाँ की जनता पढ़ लिख के समझदार बन रही थी धीरे धीरे। ऐसा नहीं कि ये एक दिन में उठ के क्रांति करने वाले लोग थे, नहीं, ये यूनियंस बना चुके थे, ये कमेटीज बना चुके थे, ये संगठित होकर काम करना सीख चुके थे। एक आदमी के चाहने से क्रांति नहीं होती। लेनिन भी देखो अकेले थे, थे तो बहुत बड़े लीडर, लेकिन जब देश निकाला दिया गया था, जब बाहर थे तब कुछ नहीं कर पाए थे। वापस आके कैसे उन्होंने सोवियत्स बनवाई, लोगों को जागरूक किया, कैसे अखबार निकाले, मैगजीन्स निकाली, लोगों को बताया कि सही विचार किस तरह से लोगों के बीच में जाने चाहिए और कैसे सोवियत्स काम कर सकती हैं, कैसे आपको क्वेश्चनिंग करनी आनी चाहिए, तभी तो लोगों का दिमागी विकास हुआ। तो इस क्रांति से हमने ये सीखा कि दुनिया में अगर चाहें तो मजदूर और किसान भी क्रांति करके व्यवस्था को बदलने का दम रखते हैं। और हमने सबसे बढ़िया एग्जाम्पल इस देश में देख लिया, जहां समाजवाद ने एक बहुत सुंदर कल्पना पेश की। लेकिन ऐसा नहीं है कि इनको कोई दिक्कत नहीं आई, इसके बाद भी इस देश में बहुत सारी दिक्कतें आती रही। जब ये लेनिन के एक्सपायर होने के बाद स्टालिन का टाइम आया, तब भी इस देश में बहुत सारी दिक्कतें आई, 1939-40 तक भी दिक्कतें। लेकिन जब पूरे वर्ल्ड में अमेरिका जैसी महाशक्ति धराशायी हो गई थी ना, मैंने आपको जर्मनी के चैप्टर में बताया था, 1929 से 1932 ग्रेट डिप्रेशन, आर्थिक महामंदी से गुजरा था अमेरिका जैसा ताकतवर, सबसे ताकतवर देश भी। और उस टाइम पर अगर आप इसको कंपेयर करेंगे, 1929 के बाद 3-4 साल यहाँ इतनी प्रोग्रेस हुई थी, इतनी प्रोग्रेस हुई थी कि एक समय ऐसा आया था कि लोगों को लगने लगा था कि शायद भविष्य में समाजवाद ही इकलौता रास्ता बचेगा, क्योंकि पूंजीवाद तो एकदम से ढर्र से उनकी व्यवस्था चूर-चूर हो गई थी। उस टाइम पे ये एकदम से उभर के निकला था। तो ये था आपका क्लास नाइन्थ का Second chapter the Russian Revolution. मैंने नाइन्थ क्लास के तीन चैप्टर आपको कराए <coughs> एनसीईआरटी के। सबसे पहले हम लोगों ने फ्रेंच रिवॉल्यूशन को पढ़ा, फिर हम लोगों ने पढ़ा था नाजिज्म को, नाजिज्म जिसमें हम लोगों ने हिटलर की कहानी देखी थी और देखा था किस तरह बर्बरता से इसने क्रूरता पूर्ण तरीके से अपने देश में कैसे बुरा हाल किया था ज्यूज का और किस तरह से लोग मरवाए थे। और अब हमने देख लिया Socialism, और कौन सी रिवॉल्यूशन देखी हमने? Russian Revolution. ये आपने दो तो क्रांति देखी और एक नाजी विचारधारा first world war second world war ने कैसे परेशान करके और कहाँ से कहाँ रास्ते पे ला दिया था। शुरू से तो हिटलर भी ऐसा नहीं था जैसा कि वो बन गया था, फिर कितना बड़ा नुकसान उसने अपना तो किया ही किया अपने देश का, दुनिया का भी तो किया ना, क्योंकि आसपास के देशों का भी तो उसने बुरा हाल किया था। वो पूरी हिस्ट्री मैंने आपको समझा दी थी। ये सब क्रांतियाँ वगैरह जानते हो क्यों पढ़नी चाहिए? क्योंकि इनसे आपकी एक समझ विकसित होती है अपने देश के प्रति, अपनी राजनीति के प्रति और जो समाज में चल रहा है उस सब के प्रति, क्योंकि इतिहास में ऐसी चीजें औरों के साथ भी घटित हुई हैं। ऐसा नहीं है कि जैसा आपके साथ आज हो रहा है या आपके भारत में आज हो रहा है ऐसा कभी कहीं हुआ ही नहीं, ऐसा नहीं है। आप इतिहास पढ़ते हैं तो आप पाते हैं कि ऐसी परिस्थितियां तो लगभग आज जो आपके सामने टॉपर देश हैं कि भाई जिनकी अर्थव्यवस्थाएं आज बहुत आगे हैं या जिनका दुनिया में डंका बजता है, वो सब भी तो ऐसे ही थे। आप बहुत लंबी पुरानी कहानी तो नहीं पढ़ रहे थे ना हम लोग। ये जो Russian Revolution है, यहाँ कितने 85% लोग खेती करते थे। तो आप देखो ये कोई बहुत एडवांस्ड देश नहीं था, ये भी पिछड़ा हुआ देश था। लेकिन आज आप रशिया को देखिए, दुनिया की दो बड़ी ताकतों में अमेरिका और रशिया ही तो गिने जाते हैं। तो कैसे इन लोगों ने अपने देश में बदलाव किए, कैसे यहाँ की जनता जागी और कैसे यहाँ लोगों ने सिस्टम को बदलने के लिए अपनी जान तक दाव पे लगा दी, लेकिन सिस्टम को बदल के रखा। ये क्रांतियां क्यों हुई, कैसे हुई, इन सबके पीछे क्या कारण थे, ये सब समझने के बाद आप अपनी राजनीति को, अपनी परिस्थितियों को, अपने देश को ज्यादा बेहतर तरीके से समझ पाते हैं। इसीलिए एनसीईआरटी ने क्लास नाइन्थ में ये सब समझाया है, ताकि 14-15 साल के बच्चे को पता चले कि दुनिया के इतिहास में कैसे कैसे क्या क्या घटनाएं घटित हुई थी। उम्मीद करती हूँ आपकी समझ में आ गई होंगी। ये तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर थे नाइन्थ क्लास के। इसके बाद जो दो चैप्टर है ना, वो सेल्फ से अगर आप पढ़ लेंगे तब भी आपको आ जाएंगे। ये खुद पढ़ के समझ में नहीं आते, इसलिए इनको ये होता है कि भाई समझा दे कोई। अब आप पढ़ के देखेंगे तो आपको बहुत आसान दिखेगा ये, ठीक है। तो ये थी हमारी World History की तीन इंपॉर्टेंट क्लासेस। अप्रैल थीसिस कहीं आ जाए तो आपको पता हो एलबीडब्ल्यू किसने दिए थे ये ये दिए थे लेनिन ने। लेनिन जो देश से निकले हुए थे, लेकिन जैसे ही सार निकोलस द्वितीय राजगद्दी छोड़ गया तो ये आ गए, और आने के बाद मार्च में तो उसने गद्दी छोड़ी थी, इन्होंने अप्रैल थीसिस दे दिए। कैसे इनके कहने पे जून जुलाई अगस्त सितंबर में देश में पूरे व्यवस्था में बदलाव आ गया और अक्टूबर में तो पूरे देश में क्रांति ही हो गई। और फिर वहां हमने समाजवाद को उभरते हुए देखा, राजगद्दी हटे, राजशाही तो खत्म हुई ही हुई, फिर कैसे केरेंस्की की सरकार भी गई जो कि प्रोविजनल गवर्नमेंट थी, और फिर फाइनली जाके Socialism ने अपने पैर जमाए। बहुत सारी दिक्कतें Socialism को भी आई, लेकिन धीरे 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 करके Socialism में मजदूरों का, किसानों का, सबका भला हुआ और देश ने एक प्रगति की राह पकड़ी थी, तो उससे बहुत लोगों को सीखने को मिला। ठीक है, चलिए चलते चलते मैं आपको बता दूं, ICS होमवर्क ऐप, ये हमारा एप्लीकेशन है, जो पढ़ना चाहें, जुड़ना चाहें हमारे साथ, वो इस पे जुड़ सकते हैं। इसमें दो नंबर्स मैं आपको दे देती हूँ, नब्बे तिरपन सौ बीस चालीस, ये हमारा नंबर है जिस पे आप कॉल करके कोई भी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। अट्ठानवे बारह सौ छियानवे छियानवे, इस नंबर पे, इन दो नंबर्स पे आप कॉल करके कोई भी इंफॉर्मेशन अगर आप चाहते हैं तो आप ले सकते हैं। और बहुत अच्छी बात है कि स्कूल्स जो हैं वो खुलने की खबरें आ गई हैं और एक फरवरी से हरियाणा के स्कूल्स खुल जाएंगे। तो ये बहुत अच्छी न्यूज़ है क्योंकि इससे पढ़ने वालों को दोबारा से स्कूल खुलेंगे तो आप सोचिए बच्चे दोबारा स्कूल जाएंगे, उनकी एक रूटीन बढ़िया पढ़ाई की एक जो तरीका होता है पढ़ने का वो दोबारा से स्टार्ट होगा, कोचिंग सेंटर्स भी खुल जाएंगे। तो एक फरवरी से फिर वापस से पढ़ाई में एक स्पीड बना के चलेंगे। और ऐसा माना जा रहा है कि हरियाणा में जो पेपर होगा ना आपका सीईटी का, जो आपका कॉमन एलिजिबिलिटी या एंट्रेंस कुछ भी कह लीजिए टेस्ट होगा, ये सीईटी, इसके बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि ये अप्रैल में हो जाए, क्योंकि कंडीशन सुधर गई तो फिर इसको जल्दी ले लिया जाएगा। फरवरी में एक फरवरी से तो ऑर्डर्स आ गए हैं स्कूल्स खोलने के, तो उस कंडीशन में जिनको पढ़ना है उनके लिए टाइम अब थोड़ा बचेगा। और अब जैसे अब इस महीने मैंने क्या कहा था जनवरी में कि अभी धीरे धीरे पढ़ने का टाइम है, अब अगर चीज़ें अच्छी हो गई हैं, नॉर्मल हो गई हैं, तो फिर से दोबारा से स्पीड पकड़नी पड़ेगी। तो अपनी पढ़ाई की स्पीड अब एक महीने तुम लोगों ने बहुत आराम टाइप कर लिया है। और जवान बच्चे जो होते हैं जिनको नौकरी की इच्छा होती है उनके लिए आराम नहीं होना चाहिए, उनकी तो भैया नींद हराम तब तक होनी चाहिए जब तक कि नौकरी ना लग जाए। तो खूब पढ़ने का दौर दोबारा से आने वाला है और ये अच्छी बात है। मैं तो दुआ करती हूँ कि दोबारा से ये लाइफ दोबारा नॉर्मल हो जाए, बच्चे स्कूल जाएँ, उनका टाइम अच्छा बीते, यार दोस्त बने उनके, उनका सोशल डेवलपमेंट हो, उनका लैंग्वेज डेवलपमेंट हो, हर तरफ चारों तरफ लाइफ फिर से वैसी ही हो जाए जैसी पहले थी। क्योंकि इन दो ढाई सालों में हमने देख लिया कि सबसे ज़्यादा मज़ा होता है रूटीन लाइफ में। इसको इंसान कहता है भाई रूटीन लाइफ चल रही है, क्या चल रहा है, कुछ नहीं यार, वही सेम रूटीन। ये वही सेम रूटीन को तरस गई दुनिया इन दो ढाई सालों में। और लाइफ कैसे बीत जाती है पता भी नहीं चलता जब आपकी लाइफ में आप सुबह से शाम तक बिजी रहते हैं, इन्वॉल्व रहते हैं अच्छे कामों में। तो दोबारा से ये चीज़ें लौट आएँ, दोबारा से भारत में फिर वही सब देखने में मिले और बच्चे स्कूल्स जाएँ, कॉलेजेस जाएँ, अपनी लाइफ को एक सही रास्ते पर आगे बढ़ाएं ताकि उनकी लाइफ आगे जाके सेटल होना आसान दिखे उन्हें। ठीक है, इसी उम्मीद के साथ कि सब लोग पढ़ते रहेंगे, खुश रहेंगे, आबाद रहिए और खूब मेहनत कीजिए, क्योंकि मेहनत सबसे बड़ी चीज़ है जो इंसान को फ्री में कर सकता है, जो उसके लिए आपको कोई पैसा नहीं देना पड़ता। मेहनत आपके ऊपर है, आप कितनी करेंगे। ठीक है, तो अब हम लोग जो है तीन मैंने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स करा दिए हैं आपको। अब मैं अगली क्लास जो है इसके ऊपर, ये तीनों क्रांति हमारी खत्म हो गई। अब देखते हैं मैं मंडे को जो ये संडे, कल तो परसों तो मैं क्लास लूँगी नहीं, सैटरडे संडे, मंडे को मैं देखती हूँ, मेरे पास टाइम हुआ तो मंडे को मैं एक नया टॉपिक करा दूंगी। लेकिन अब मंडे को अगर टाइम नहीं मिलता है मुझे तो आप इन क्रांतियों को एनसीईआरटी से पढ़ लेना। नाइन्थ क्लास का सिलेबस आपका हिस्ट्री का पूरा आसान बना दिया मैंने, अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो। बहाने बनाने वालों का तो कोई कुछ कर नहीं सकता। अगर आप पढ़ने के इच्छुक हैं तो आप नाइन्थ की एनसीईआरटी को उठा के पढ़िएगा, एक एक लाइन आपकी समझ में आ जाएगी। चलिए मेरी तरफ से इतना ही। आप लोग खुश रहिए, पढ़ते रहिए, मेहनत कीजिए, बड़ों की रिस्पेक्ट कीजिए और हमेशा दूसरों के लिए भी अच्छा ही सोचिए, क्योंकि कहते हैं जो आप जैसा सोचते हैं वो घूम के आप ही के ऊपर आता है। तो हमेशा दूसरों का भला चाहिए। और मैं तो हमेशा यही दुआ करती हूँ कि जो बच्चे मेहनत कर रहे हैं उनको उनके हिस्से की मेहनत के बदले की सफलता ज़रूर मिले। तो जो जितनी मेहनत करेगा उसको उतनी सफलता मिलती जाएगी। Thank you, good night.